हलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में एंडिनिस्टर और एस्टेंडर यूजर एकाउंट कैसे डिलिट और रिमूब करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया है यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब् पूले चलिए शुरू करते हैं इसको डिलिट करने के लिए बहुत सा तरीका है उनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूं कैसे आपको करना है आपको क्या करना है स्टार्ट के उपर राइट क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करते हैं open हो जाएगा अब आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको left side में दिख जाएगा account इसको पर आपको click कर देना है click करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा family and other user यदि आपके case में यह option नहीं दिख रहा है इसका मतलब आपका user account एड्मिनिस्टर नहीं है local account होगा इसको चेक करने के लिए आपको क्या करना है यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर यूजर नेम के नीचे आप देख लिजिएगा यहाँ पर देख लिखा होना चाहिए यदि आपके case में एड्मिनिस्टर यहाँ नहीं लिखा हुआ इसका मतलब आपका account एड्मिनिस्टर नहीं है तो सबसे पहले आपको एड्मिनिस्टर में convert करना परेगा उसके बाद ही यह option आपको दिखेगा अब आपको क्या करना है यहाँ पर आपको किलिक कर देना है किलिक करते ही इस तरह से window open हो जाएगा अब आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा आप देखेंगे मेरे case में एक administer account है और दो guest account है यानि यह दोनों standard account है तो सबसे पहले मैं आपको standard account delete करना सिखाता हूँ इसके बाद मैं आपको administer account कैसे delete करते है वो भी बताऊंगा extended account delete करने के लिए आपको क्या करना है यहाँ पर जिस भी account को आप डिलिट करना चाहते है उसके आगे यहाँ यहाँ Arrow का निसान होगा इसको ऑपर आपको क्लिक करना है इस तरह से window open हो जाएगा अब यदि आप यहाँ पर change account टैप करना चाहते है तो यहाँ से click करके आप account चे दिख जाएगा इसके उपर आपको किलिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा अब आपको क्या करने यहाँ पर दिख जाएगा इसको पर आपको क्लिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से यह अकाउंट डिलिट हो जाएगा तो पहला तरीका यह हो इस तरह से control panel open हो जाएगा अब यदि आपके case में इस तरह से नहीं दिखते है तो आपको क्या करने यहापे क्लिक करके आपको category select करने के बाद आपके case में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना यहापे दिख जाएगा user account इसको पर आपको click कर देने किलिक करते हैं इस तरह से विंड़ो ओपन हो जाएगा अब आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा यूजर एकाउंट इसको पर आपको किलिक कर देने किलिक करते हैं इस तरह से विंड़ो ओपन हो जाएगा अब आपको केस में जितना भी क्लिक कर देना है, क्लिक करते हैं, इस तरह से window open हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा, delete file, इसके उपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद यह window open हो जाएगा, इसके बाद फिर से यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, delete account के उपर आपको क्लिक करना ह उसको आप delete करना चाहते हैं, उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको दिख जाएगा, इसके उपर आपको click करना है, click करने के बाद इस तरह से window open हो जाएगा, अब यदि आपके case में यहाँ पर delete this account का option नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब आपके case में एक ही administer account या एक ह account create है, इसलिए आपके case में वहाँ पर option नहीं आ रहा है, उस case में आपको क्या करना परेगा, दूसरा account आपको create करना परेगा, ओ भी मैं आपको बताता हूँ, पहले आपको दिखा देता हूँ, मान लिए यदि आप इसको delete करना चाहते, इसके उपर आप click कीजएगा, click करने क हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पर आप delete account दिखेंगे, यहाँ पर आपको click करना है, click करते हैं, इस तरह से window आ जाएगा, आप देख रहे हैं, यहाँ यहाँ पर यह डिलिट नहीं हो रहा है, यानि यहाँ पर लिखा आ गया, window cannot delete account, this is current sign in, यानि अभी यह user account sign in है, इसलिए delete नहीं होगा, तो इसको कैसे delete करना है, वह मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर आपको क्या करना है, okay करके इसको बाहर आ जाना है, इसके बाद आपको क्या करना है, इस window को यहाँ से minimize करना है, minimize करने के बाद आपको क्या करना है, यह वाला window open करना है, open करने के बाद आपको क नहीं मैं आपको बताता हूँ अब मालिजह जदी आपके केस में आ सब निन इसके के आपको उपर किलिक करते हैं इस तरह से विंडो उपन हो जायाएगा आपको आपको क्रे electorate करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना यहां पर किलिक करते हैं यह यूजर नेम टैप कर लेना है जो भी आप रखना चाहते हैं यहां पर टैप कर लिजेगा यदि आप पासवर्ट रखना चाहते हैं यहां पर पासवर्ट सेट कर सकते है इसके बाद यहाँ पर आपको next पर click कर देने, next पर click करते हैं, यह user account यहाँ पर add हो जाएगा, add होने के बाद आपको क्या करने, सबसे पहले यहाँ पर click करने, click करने के बाद आपको change account टाइप के उपर आपको click कर देने, click करते हैं, इस तरह से window open हो जाएगा, अब आपको क्या करना है click करने के बाद यहाँ पर अदिमिंडो को से खरोज कर देन है अब आ beslnow को क्रेंगा आपको कीबूर्ट से विंडो एक 30 परेश किजयेगा प्रेश करने के बाद इस तरह से विंडो होजायगा आप से लिप्स हैड़ और डिखेए आप आप जो भी user current आपने create किये हैं जिसको आप रखना चाहते है उस user से आपको login कर देना है अभी आपको मैंने दिखाया है यहां पर मैंने बिकरम5 नाम का user यानि यह वाला user create किया है इसलिए आप यहां पर क्या कर रहा हूं इसके उपर आपको click कर देना है ऐसी आपके case में जो इसके बाद यह window open हो जाएगा आपको यहां पर next कर लेना है इसके बाद accept पर click कर देना है एकसेट पर click करने के बाद इस तरह से यह window start हो जाएगा आप देख रहे हैं यह window start हो चुका है इसके बाद आपको क्या करने है search पर click करना है click करने के बाद आपको control panel search करके control panel open कर लेन open करने के बाद इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा user account इसको पर आपको click करने के बाद यह window open हो जाएगा अब आपको यहाँ पर user account के उपर click कर देना है क्लिक करते हैं यह window open हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर manage another account दिख जाएगा इसके उपर आपको क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा अब यहाँ पर आपको सारा user दिख जाएगा अब आप देख रहे हैं यहाँ पर यह पाले बाला administer account था जो delete नहीं हो रहा था आपको क्या करना है उस account के ऊपर आपको क्लिक कर देना है जो delete नहीं हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर पर आपको क्लिक करते हैं इस तरह से विंडू आ जाएगा अब मालेजे यदि आपके case में भी इस तरह से warning देगा तो आपको क्या करना यहाँ पर yes पर click करते हैं यहाँ से delete हो जाएगा आप देख रहे हैं यहाँ से यह administer account delete हो चुका है तो इस तरह से आप administer account delete कर सकते हैं तो एक तो तरीका यह हो गया administer account को delete करने के लिए दूसरा तरीका आप cmd command से भी administer account को delete कर सकते हैं चलिए मैं आपको दूसरा तरीका से भी बताता हूं cmd command से कैसे आपको इसको delete करना है इसके लिए मैं क्या करो सबसे पहले मैं इस user account से login कर रहा हूं इसके बाद इस user account को delete करोंगा इसलिए मैं क्या करों यहाँ से sign in कर लेता हूं यहाँ पर click यूजर एकाउंट के उपर क्लिक करना है यूजर एकाउंट के उपर क्लिक करके यहाँ पर आ जाना है यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर आपको क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है इसके से window open हो जाएगा अब आपको यहां पर वो command टैप करना है जैसा मैं टैप कर रहा हूं वैसा टैप कीजेगा यहां पर आपको टैप करना है इस तरह से टैप कीजेगा इसके बाद आपको इसके बाद यहाँ पर user user इस तरह से टैप किजेगा इसके बाद आपको एसके बाद यहाँ पर यूजर नेम टैप करना है जिसको आप डिलीट करना चाहते हैं इसका यूजर नेम क्या है यहाँ पर यूजर नेम यहाँ पर आपको टैप करना है इसके बाद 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 यानि तो आप इस वीडियो को यहाँ पहुच करने के बाद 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 यहाँ रिये स्टाट होने के बाद आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर आपको दिख जाएगा यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ आपको क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एड्मिनिस्टर एकाउंट डिलिट हो चुका है तो इस तरह से आप cmd कमांड के थुरू भी आप इसको डिलिट कर सकते हैं आपको यह दो तीन तरीका बताना है इसके बाद इसके ओस आपको दिख सकते हैं cmd command इसके बाद इसके उपर आपको right क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा यदि आपको case में भी इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको क्या करना है यहाँ जैसा मैं tap कर रहा हूं वैसे tap कर देना है यहाँ प इसके बाद forward select इसके बाद यहाँ पर active colon and no इस तरह से टैप कि लिजेगा जैसा मैंने टैप किया वैसे टैप कर लिजेगा इसके बाद यहाँ पर आपको इंटर कर देने इंटर करते हैं इस तरह से सब्सक्राइब करें लाइक करें थैंक यू